इस चटपटे कॉर्न Cucumber raita बनाने के लिए मैं एक बड़े साइज़ के खीरे को फाइन चॉप कर ली है और आधा कप कॉर्न ली हूँ। कॉर्न आप नरम मीठा वाला लें, मोटे कॉर्न में स्वीटनेस मीठापन नहीं होता है। इन दोनों को प्रेशर कुकर में थोड़ा पानी और नमक के साथ दो सीटी आने तक पका लें। वैसे आप कच्चे खीरे कॉर्न भी ले सकते हैं, दोनों बहुत ही नरम होते हैं, लेकिन थोड़ा पका लेने से टेस्ट बढ़ जाता है। देखिए बहुत नरम हो चुके हैं, पक चुके हैं। अब इसके पानी को ड्रेन कर लीजिए किसी बर्तन में। देखिए बहुत अच्छे बनेंगे ये रायता, बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे और बहुत कम समय में बन करके तैयार हो जाएगा। अब आधा कप दही ले रही हूँ, ये मेरी मोटी दही है, थोड़ा सा भी इसमें पानी नहीं है। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। यहाँ पर थिकनेस बहुत ज़्यादा है, तो ये वही पानी है जो ककम्बर को उबाली हूँ, उसी से बॉल को क्लीन करके इसमें मिला लीजिए। अगर आपका दही पतला है, दही में पानी है, तो आप अलग से पानी मत डालें, रायता आपका पतला हो जाएगा। अब इसमें कॉर्न ककम्बर मिक्स करने के बाद एक छोटी चम्मच रेगुलर नमक, उजला नमक, आधा छोटी चम्मच काला नमक और आधा चम्मच छोटी चम्मच चीनी, एक टेबल स्पून सरसों का तेल मिक्स कर रही हूँ। वैसे सरसों तेल डालने से स्वाद बहुत अच्छा आता है, नहीं तो आप जो तेल पसंद करते हैं वही डालें। इसको सर्विंग बाउल में ले रही हूँ। इसमें एक हरी मिर्ची कट करके डाल दीजिए, मैं भूल गई थी डालना, और थोड़ा सा हींग डाल दीजिए। अच्छे से मिक्स करके अब चलते हैं इसमें तड़का लगा लेती हूँ। तड़का लगाने के लिए राई दाने, करी पत्ते और एक लाल मिर्ची को सरसों तेल के साथ रोस्ट करके तड़का लगा लीजिए। बहुत अच्छी रायता हमारा बन करके रेडी है। आप इन चटपटे रायता को किसी भी तरह के पराठे, नान, फ्राइड राइस या ऑप्शनल वेजिटेबल के रूप में सर्व कर सकते हैं। और बहुत बड़ी खासियत है जो ये बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाते हैं। Thank you. मिलते हैं अगले रेसिपीज़ के साथ।